एक बार एक आदमी ने देखा कि एक गरीब फटे हल बच्चा उसकी ओडी कार की तरफ काफी देर से निहारे जा रहा है अमीर आदमी को उस गरीब बच्चे पर तरस आया और उसने उसे अपनी ओडी कार में बैठाया और कुछ देर तक उसे भुमाया फिर उसने उसे होटल में खाना खिलाया और गाड़ी से उतरते हुए बच्चे ने कहा अंकल आपकी यह कार बहुत महंगी होगी न अमीर आदमी ने कहा हाँ बेटा यह कार बहुत महंगी है गरीब बेच्चे ने कहा अंकल आपने बहुत महनद की होगी न अमीर आदमी ने कहा बेटे जीवन में हर चीज महनद से नहीं मिलती यह कार मुझे मेरे भाई ने उपहार में दी है गरीब लड़का कुछ सोचते हुए बोला अंकल आपके भाई बहुत अच्छे हैं अमीर आदमी ने कहा मुझे पता है तुम यह भी सोच रहे होगे कास तुम्हारा भी कोई ऐसा ही भाई होता और तुम्हें भी ऐसी ही महंगी कार गिफ्ट में देता गरीब लड़के की आँखों में अनोखी चमक थी उसने कहा नहीं साहब मैं तो आपके उस भाई की तरह बनने की सोच रहा हूँ जिसने आपको यह महंगी कार गिफ्ट दी है दोस्तो हमेशा अपनी सोच उची रखो दूसरों की अपेक्षाओं से कहीं और अधिकूची अपनी लक्षे को हमेशा बड़ा रखो कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख कर मुझे जरूर बताएं और यदि कहानी को आप पसंद करते हैं तो इसे लाइक करें शेयर करें और यदि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल बटन भी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई नई कहानी डालूँ तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए फिर एक और नई कहानी के साथ आपसे मिलना होगा तब तक के लिए नमस्कार जै हिन जै भारत